दोस्तों, शेर एक ऐसा जानवर होता है जो जंगल का राजा होता है, तो भला जंगल में राजा को कौन हाथ लगा सकता है। लेकिन आपको बता दें कि ऐसा नहीं है कि शेर से हर कोई डरता है, क्योंकि कई ऐसे जानवर हैं जो राजा को ही मारकर खा जाते हैं, जिनके बारे में न केवल हम आपको बताएंगे बल्कि फुटेज भी दिखाएंगे कि कैसे शेर इन जानवरों के सामने बेबस नजर आते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Lion वर्सेज एलिगेटर। दोस्तों, ये घटना है सोयना नेशनल पार्क की, जहाँ ये दोनों शेर पानी को पार करके जंगल की दूसरी तरफ जाना चाहते थे, इसीलिए ये दोनों पानी में तैरने लगे। ये दोनों शेर पानी में उथल पुथल मचा रहे होते हैं। तभी मगरमच्छ को शेरों के आने की आहट मिल जाती है और वो इनकी ओर बढ़ता है। वो भी पानी में बिना हलचल किए बगैर शेरों के पास पहुंच जाता है। आपको बता दें कि मगरमच्छों का बाइट फोर्स बहुत ज्यादा होता है। साथ ही साथ इनके पास एक ट्रिक होती है जो होती है घूमने की। इस ट्रिक से ये किसी भी जानवर की हड्डियों को चकनाचूर कर देते हैं। बस यही ट्रिक ये मगरमच्छ इन शेरों पे आजमाता है। जब मगरमच्छ एक शेर पे हमला करता है तो दूसरा शेर यहाँ से भागने की कोशिश करने लगता है, लेकिन इस शेर की किस्मत अच्छी थी क्योंकि शेर दूसरे मगरमच्छ को खाने में बिजी था, इसीलिए ये शेर दुम दबाकर यहाँ से भाग जाता है। Lion वर्सेस हाइनाज। दोस्तों, लकड़बग्घे बेहद ही रहमदिल जानवर होते हैं। वो कहावत है ना कि जब बुरा दिन आता है तो कुत्ते भी शेर का शिकार कर लेते हैं। ऐसे ही कुछ यहाँ भी देखने को मिलता है। हाइनाज की सबसे खास बात यह है कि ये शेरों पे तभी हमला करते हैं जब इनकी संख्या बहुत ज्यादा हो। आप यहाँ देख सकते हैं कि कैसे ये जंगल का राजा इन हाइनाज के सामने बेबस नजर आ रहा है। ऐसे तो शेर हाइनाज के मुकाबले बहुत ज्यादा ताकतवर होते हैं, पर यहाँ पे हाइनाज की संख्या बहुत ज्यादा है, इसीलिए ये शेर इनसे मुकाबला नहीं कर पा रहा है और ये सब के सब मिलकर इसे नोच रहे हैं। ऐसे ही इन हाइनास के ग्रुप ने इस शेर को घेर लिया है। रात होने की वजह से शेर ज्यादा एक्टिव नहीं है। अब बात कर लेते हैं Lion वर्सेस हिप्पो। शेर अपने शिकार करने की कला के वजह से बहुत मशहूर है। ये अपने शिकार को कई किलोमीटर दूर से ही सूंघ लेते हैं, पर बदकिस्मती से ये शेर इसमें कामयाब नहीं हो पाता, क्योंकि जंगल का ये राजा इस जानवर को पहचानने में गलती कर देता है, क्योंकि ये कोई पत्थर नहीं बल्कि एक दरियाई घोड़ा था। जैसे ही ये शेर हिप्पो के पास आता है तो हिप्पो को गुस्सा आ जाता है और ये शेर के सर को तरबूज समझ लेता है, क्योंकि दरियाई घोड़ों को तरबूज बहुत पसंद होता है। आपको बता दें कि हिप्पोस का काटना एक सौ पैंतीस किलोग्राम का प्रेशर जनरेट कर सकता है, मगर उम्मीद है कि जंगल का यह राजा जिंदा बच गया होगा और ये अपनी पूरी जिंदगी में कभी किसी हिप्पो से पंगा नहीं लेगा। Lion वर्सेस बफलो। दोस्तों, आपने कई बार देखा होगा कि शेर भैंसों का आसानी से शिकार कर लेते हैं, लेकिन यहाँ तो कुछ अलग ही देखने को मिला। आप यहाँ देख सकते हैं कि कैसे ये भैंसा शेर को उठा उठा के पटक रहा है। वो कहते हैं ना कि कोई जानवर या इंसान अपने ताकत का तब तक अंदाजा नहीं लगा पाता जब तक कि उसकी जान पर ना बनाए। ऐसे ही जब इस भैंसे की जान पे बनाई तो इसने शेर को उठा उठा के पटक दिया। इसके अलावा हम आपको हिप्पोज और शेर की एक और वीडियो दिखाते हैं। जब ये शेर पानी में तैर रहे थे तभी यहाँ एक हिप्पो आ जाता है, क्योंकि हिप्पो ज्यादातर समय पानी में ही रहता है, इसीलिए हिप्पोज पानी में ज्यादा एक्टिव रहते हैं और पानी को अपना इलाका समझते हैं। ये हिप्पो बार बार अपना मुंह खोलता है ताकि शेर के मुंह को अपने मुंह में दबोच ले, लेकिन इस शेर की किस्मत अच्छी थी जो वह यहाँ से भाग जाता है। Lion वर्सेस पाइथन। दोस्तों जब भी शेर सांपों को देखते हैं तो वहाँ नहीं आते हैं, क्योंकि वो अच्छे से जानते हैं कि सांप बहुत ही खतरनाक होते हैं। लेकिन शायद इस शेर को ये बात पता नहीं थी, जिसके बाद ये पाइथन इस शेर को सीख दे देता है। शेर के लिए अच्छी बात ये थी कि पाइथन यहाँ से खुद ही चला जाता है। Lion वर्सेस लेपर्ड। दोस्तों ये दोनों ही बड़ी बिल्लियों की प्रजातियों में आती हैं और ये दोनों ही बेहद ही खतरनाक शिकारी भी हैं। लेकिन क्या होगा कि जब इन दोनों का सामना एक दूसरे से हो। आप यहाँ देख सकते हैं कि इन दोनों की लड़ाई में लेपर्ड ज्यादा भारी पड़ रहा है, वहीं शेर खुद की जान बचाने में ही लगा हुआ है। जब शेर हारने लगता है तो यहाँ बहुत सारे शेर आ जाते हैं, जिसके बाद लेपर्ड को यहाँ से भागना पड़ जाता है। Lion वर्सेस टाइगर। ये दोनों ही बेहद खूंखार होते हैं, लेकिन इन दोनों को एक जू के एक पिंजड़े में रख दिया गया। अब जाहिर सी बात है कि इन दोनों में लड़ाई होनी तो पक्की है, लेकिन सवाल ये उठता है कि इन दोनों में से जीतेगा कौन। तो आपको बता दें कि इनकी लड़ाई का कोई हल तो नहीं निकला, लेकिन पूरी लड़ाई देखने के बाद ये पता चला कि ये टाइगर इस शेर से ज्यादा पावरफुल है।